Hare Krishna radhe radhe. आज हम अपने कृष्णा जी का श्रृंगार देखेंगे इस वीडियो में तो चलिए हम अपने कृष्णा जी का श्रृंगार शुरू करते हैं।
तो मैंने उन्हें पैंट पहना दी है और अब उन्हें ब्लाउज़ पहना रही हूँ। तो ब्लाउज़ की एक बाजू जो है मैंने थोड़ी सी खोली हुई है तो उसे हम सेट कर देते हैं यहाँ से एक साइड से, और मैंने सेट कर दिया है। और नीचे उन्हें मैंने कमर कांचनी भी पहना दी है। और ये जो कमर कांचनी है ये हम जब मैं उन्हें उनके स्थान पर विराजमान करूँगी तो इस तरह से उन्हें सेट कर दूँगी वहाँ पर। तो अभी मैं आपको ये बता रही हूँ कि मैं किस तरह से सेट करूँगी, तो उसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो दोनों साइड से मैं इस तरह से जब मैं उन्हें इस स्थान पर विराजमान करूँगी तब मैं इस तरह से सेट कर दूँगी ऑल पिन लगाकर। तो ये तो हो गया ये। और उसके बाद हम पहनाएंगे उन्हें दुपट्टा। तो दुपट्टा भी मैं बाद में ही सेट करूँगी, जब उन्हें उनके स्थान पर हम विराजमान कर देंगे उस समय। तो हाथ के बीच में से इस तरह से दुपट्टा निकाल के मैं अभी छोड़ दूँगी फ़िलहाल के लिए, और फिर उनका बाकी का अब मैं श्रृंगार करूँगी। तो मैंने उन्हें पहले ये तीनों कलर की माला धारण करा दी है, जैसे राधा रानी को कराई थी बिल्कुल वैसे ही हार भी उन्हें धारण करा दिया है। और हार के ऊपर जो एक मैंने कंगन लगाया था रेड कलर का, वो भी उन्हें चौकर की तरह सेट कर दिया है। और अब हम उन्हें केश धारण कराएंगे। तो ये देखिए मैंने उन्हें केश भी जो है धारण करा दिए हैं अच्छे से। और अब हम उन्हें रिंग पहनाएंगे उनके हाथों में। तो मैंने उनके दोनों हाथों में रिंग पहना दी है। और ये देखिए ये मैंने तीन तरह का पग का कपड़ा लिया है, तो आज हम पग भी इसमें बांधना सीखेंगे। बहुत टाइम से मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि पग बांधना सिखाएं। तो देखिए बहुत अच्छे से तो मुझे नहीं आती है, जितनी मुझे आती है मैं उतनी आपको ज़रूर सिखाने की कोशिश करूँगी इस वीडियो में। तो इसीलिए मैंने आज स्पेशल आपके लिए ये पग का वीडियो बनाया है। जिस तरह से मैं बनाती हूँ, जैसी वो बनवाना चाहते हैं बस वैसी बन जाती है, बाकी मुझे भी बहुत अच्छे से नहीं आती है, मैंने भी बस ऐसे ही बांधना सीखा है। तो पहले सबसे पहले मैंने उन्हें आलपिन लगा दिया था उन्हें, जब मैंने एक पल्ला उनका सेट किया था बालों में तो आलपिन लगा दिया था। उसके बाद से फिर इस तरह से मैं राउंड राउंड घुमाते हुए तीनों कलर को, और ये देखिए तीनों कलर को इस तरह से राउंड घुमाते हुए और हम ये पग बांधते रहेंगे। तो जब आप बांधने लगेंगे ना तो यकीन मानिए आपको बहुत अच्छे से आप खुद ही कोशिश करेंगे और ख़ुद ही हमारे कान्हा जी ये करवाएंगे। मुझे भी नहीं आता था, मैंने भी बस ऐसे ही सीख लिया है।
जब <laughs> बांधती रहती हूँ तो हर बार लगता है कि हाँ अब की बार पहले से अच्छी बंधी है। तो बस यही उनके प्रति जो प्यार भाव होता है वो अपने आप सिखा देता है, हमें कुछ नहीं आता। तो अब इस तरह से ये फाइनल जो है मैं इस तरह से ये ऊपर से लूँगी और पीछे की तरफ ये जो हमारा आएगा थोड़ा सा फोल्ड करते हुए, ये थोड़ा आगे आ रहा था तो मैं फोल्ड करते हुए इसे पीछे ही इसमें एक पिन लगा दूँगी। तो ये देखिए सेफ्टी पिन हम यहाँ पर पिन अप कर देंगे और बहुत ध्यान से ये काम करना है जिससे कि हमारे कान्हा जी को ये चुभे ना बिल्कुल भी। तो ये देखिए मैंने सेट कर दिया है सेफ्टी पिन से, तो पग तो बंद कर तैयार हो गई है और बहुत अच्छे से बंधी है। और यहाँ अब मैं लगाऊंगी एक ब्रोच। तो ये ब्रोच भी कलर इसका बिल्कुल मैच कर गया है, ग्रीन है, रेड है। और ये मैंने एक कलंगी अपने हाथों से ये बनाकर रखा था अटैचमेंट, तो इसमें मैंने जो ऑल पिन होती है वो नहीं लगाया है, इसमें मैंने सेफ्टी पिन ही मोड़ कर सीधा कर कर लगाया हुआ है, क्योंकि इस ऑल पिन बहुत छोटी सी होती है तो ठीक से वो हमारे पग के अंदर नहीं फंस पाता है। तो मैंने इसमें सेफ्टी पिन ही लगाया था और ये देखिए बहुत अच्छे से ये एक ही बार में ये सेट हो गया, क्योंकि सेफ्टी पिन जो है वो बड़ी होती है। और इसमें मैंने एक ब्रोच और लगा दिया है यहाँ पर। तो ये देखिए पग कितनी सुंदर लग रही है और अभी सिर्फ इसमें दो ब्रोच ही लगे हैं। और ये है एक टियारा, तो इस टियारे को हम कुछ इस तरह से यहाँ पग ये दोनों ब्रोच से, से और जो हमने अटैचमेंट लगाया उससे बीच से लेते हुए और इस तरह से आगे लाते हुए इसे सेट कर देंगे। और ये जो जूड़े की जो पिन होती है, बॉब पिन बोलते हैं इसे, उससे हमने ये सेट कर दिया है टियारा। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और अब हम अपने कृष्णा जी के जो थोड़े से कर्ली हेयर है वो मैंने आगे कर दिए हैं और उसके बाद उन्हें बांसुरी धारण करा दी है। तो हमारे कृष्णा जी तो तैयार हो चुके हैं और बहुत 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 ही सुंदर लग रहे हैं। और उन्हें इत्र सेवा भी मैंने करा दी है, मिरर सेवा भी करा दी है। तो ये देखिए एक बार आप, और अब हम उन्हें उनके स्थान पर विराजमान करके उनका फाइनल श्रृंगार आप राधा रानी का और हमारे कृष्णा जी का देख सकते हैं। तो देखिए बहुत ही बहुत ही सुंदर उनका श्रृंगार हुआ है। और आज सभी छोटे बच्चे रूम में हैं क्योंकि गर्मी का मौसम शुरू हो गया है, तो अब वो एसी में ही रहेंगे, तो वो रूम में हैं। तो ये देखिए श्रृंगार बहुत ही सुंदर श्रृंगार हुआ है। आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर यदि आप नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर भी आप इनके दर्शन लेटेस्ट से लेटेस्ट कर सकते हैं। चलिए हम फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Hare Krishna, radhe radhe.